तो प्रेंड्स आज किस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि आप किसी भी एप काल आपको अपना फोटो लगा सकते हैं तो उसके लिए आपके फॉन में ये अपलिकेशन होनी चीए जिसका नाम है आइकन चेंजर तो friends इस app का link आपको description में मिल जाएगा आप वहां से इस application को download कर सकते हैं तो चलिए आप मैं आपको फटा फट बता देता हूँ कि आप ये application किस तरह use करेंगे किसी भी application पर अपना photo लगाने के लिए तो चलिए start करते हैं तो friends simply आपको इस application को open करना है open करने के बाद कुछ इस तरीके का आपको interface दिखाई देगा तो friends simply आपको इस पर click करना होगा जैसे कि यहाँ पर click कर रहे हैं तो click करने के बाद यहाँ पर आपके phone में जितनी भी application है यहाँ पर आपको दिखा देगा आप किसी का भी icon change करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं तो इसमें आपको example दिखाने के लिए आपको अभी बताता हूँ मैं इस one head application का icon change करके आपको दिखाता हूँ तो friends यहाँ पर आप कई तरह की चीज़ देख सकते हैं यहाँ पर filter, changer, director आप यहाँ पर इस application से इसका नाम भी change कर सकते हैं तो इसका नाम change करने के लिए simply यहाँ पर आपको लिखना होगा तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कुछ भी मैं जैसे अपने channel का नाम लिख रहा हूँ अभी आपको बताने के लिए तो यहाँ पर लिखने के बाद अगर आप इसको change करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको simply इस change के option पर click करना होगा तो चलिए हम click कर लेते हैं click करने के बाद आप कहां से photo लेना चाहेंगे तो मैं अपनी अभी gallery में चलता हूँ तो मैं gallery में गया तो मैं gallery अले option पर click करिया तो अब यहाँ पर देख सकते हैं मैं अब हब एक photo choose करने हारा हूँ मैंने अब हब इस वक्त hide कर दिया थे मैं नहीं चाहता कोई photo देखे तो मैं यहाँ से एक wallpaper choose कर लेता हूँ simply आपको दखाने के लिए जैसे मैं यह All Paper ले लिया तो यहां से आप इसको crop भी कर सकते हैं जैसे कि मुझे इतना लगाना है तो करने के बाद आपको simply crop के option पर click करना होगा चलिए हम click कर लेते हैं click करने के बाद आपको इस तरीके का दिखाई देगा यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां से आप filter भी कही तरह के देख सकते हैं तो चलिए हम यह रखते हैं अगर आपको यह फिल्टर रखना है तो आप simply okay पर click करेंगे click करने के बाद आपकी detail होगी है तो हब अब हम okay पर click करेंगे तो जैसे कि मैंने okay पर click करया यहां पर यह loading सा होगा और आपका icon change हो जाएगा तो यहां पर देख सकते हैं लिख क्या आया था तो हम मैं बेख होता हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ तो friends यहां पर आप देख सकते हैं इसका icon जो है वो change हो चुका है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं जैसा की चेंज हो गया है अब मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूं यह वही एप्लीकेशन है वनेड तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और अगर आपको मेरा चैनल तो फ्रेंड्स इसी तरह आप किसी भी एप्लीकेशन का आइकन चेंज कर सकते हैं अगर आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज नीचे कमेंट करिएगा मैं उसका रिप्लाइज जरूर दूँगा तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक क्या बाह